कोटा की विज्ञान नगर थाना पुलिस ने धाई साल के मासूम की निर्मम हत्या करने वाले आरोपी युवक को गिरफतार कर लिया है। आरोपी मासूम को अपनी दुकान में लेकर गया और मार पीट कर उसकी गला दबा कर हत्या कर दी थी। मामले में पुलिस ने मासूम का शव कब्र से बाहर निकाल कर उसका पोस्ट माटम भी करवाया है। जानकारी में सामने आया है कि मासूम की मां खुश्बू का आरोपी राहुल पारिक नाम के युवक से प्रेम प्रसंग चल रहा था। आरोपी को शक था कि वह उसे धोखा दे रही है। गुस्से में आरोपी ने अपनी दुकान में महिला के बेटे अंश को उठा उठा कर पठका और इसके बाद गला दबा कर उसकी हत्या कर दी। वहीं हफते भर पहले आरोपी ने मासूम की मा को हत्या के विडियो भेजे तो विवाहिता चौक गई और उसने पूरा मामला अपने पती राकेश महरा को बता दिया। वहीं पुलिस मामले की जाच कर रही है। हम उनकी बातों पर विश्वास किया। विश्वास करने के बाद में उसकी लास को हम घर लेके आगए। रात बर लास को रखा सुबह हमने 16 तारिक को दपना दिया। हमने उसका पॉस्टमाटम नहीं कराया। क्योंकि राउल ने यह बताया। वह ब्रामन है पारिक है कि वह एक्सडेंट हो गया। यह गटना होने के बाद उसने दपनाने के बाद 12 दिन जब हो गए। तो राउल पारिक है उस बच्चे को जिस दिन मारा है हत्या की है गलादवा के उसके साथ मारभीट की है। उसने अपनी दुकान के अंदर वीडियो बनाए और उस वीडियो के विज्वल फोटोग्राफी इसकी इंशोर लेकर उस मैला जो उस बच्चे की मा थी उसको भेशता रहा। जब उसकी मा ने देखा कि मेरा बच्चा एक्सडेंड निवायर यह हत्या की गई है तो इस पर कल विज्वान नकर थानाय में कोटा में एक सो पेंशन नमर मोकदमादर जो है हमने आरोपी को गिर्पतार किया है और अनुसंदान कर रहे हैं आज एसडियों साथ भी आये हैं कि तो कोई विवाद नहीं आया है तो की मरा यह अब बच्चे को मार्ने का कारण भी अभी पता नहीं लगा है क्योंकि बच्चा 19 साल का है उसे कोई डुसमनी होई नहीं है तो मानते हैं कि युवाद है अब वो युवाद का करन क्या मनुसंदान से कर रहे हैं आरोपी की कहीं की दुखाना क्या काम करता है आरोपी के फादर है जो कोई न्यूज पत्रिका में कोई नोकरी करते थे और यह तो बेरोजगार है और 32-32 साल का है और एवए तो यह जान प क्या कि उसको के दिया मैं अस्वादान में दिखाने जारी हूं और तो मुझे शाथ लेगे जाए तो मा और बेटे और रहूल किनों स्कूटर से गया हैं असवताल में जाने के बाद में उस बच्चे को उस ने रहूल सोम्द्या को succ紅 कूर कर के ले जाके और द और वो अस्पिताल में गई यह अनुसंदान से बताया है और अस्पिताल के बाट से वो बच्चे को अपरण करके ले जाके और दुकान के अंदर उसकी अध्या करते हैं डॉक्टरों की टीम भी आई है हम उसकी कबर से लास निकाल रहे हैं 16 अपरेल को जो दपनाई गीती उस लास्ट का आज हम पुने निकलवा के रिपोस्वाटम कराएंगे और हत्या का जो कारण है वह हम लेंगे एफेसल बेजेंगे डी आने परिक्षिन भी कराएंगे और अनुसंदान करेंगे आरोपी ब्रामन है इसका नाम रहूल पारी कैर उसका पर्तम दस्टिया ऐसे लगता है को मेंटली साइको टाइप होगा हालांकि मुझे लगता नहीं साइको है वैसे बात्चीत में तो सही लग रहा है क्योंकि खुद ने मारा है खुद ने वीडियो बनाया है खुद वीड में बता रहे हैं यह आपस में इस तरह से इनकी जान पे चान होगी तो ही कोई इनके मैला के कोई घरवार बिश्काजरी में कोई बंडारा था यह बंडारे में मिलेते अब आगे क्या कारण है यह अनुसंदान से पता रिवाद अभी तक रखा साथ में बच्चे को नो नो हाडोती की खबरों से हर समय अपडेट रहने के लिए यूटूब पर सब्सक्राइब करें हाडोती न्यूज और प्रेस करें बैल आइकन को